जानकारी हम राश्टवात के उदय के उसमें पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम देंगे बताएंगे कि सब्सक्राइब कर दोड़ा है जिसके माध्यम से उनों ने राष्टवात की उदय को समझाया और उसमें उनों ने क्या किया सपनों का एक संशार रचा जिसमें की सब्दों में जनतात्रिक और समाजिक सराइ व्रक्ट के गर्टमटारद से मिलकर बना था, इस जैंक्ल है में आप जब भुक देखी तो भुक में वह से चित्र दिये हो है होई ऑस्वें के वाधियां से भी आप लोग समझ सकते हैं, उसमें यूरोप और अमेरिका के जो लोग दिखाए गए हैं चित्र में, उसमें सभी उम्र की और सभी वर्ग के इस्त्री और फुरुस उसमें सामिल थे, जिसमें कि वो लोग सभी एक लंबी कतार में खड़े हुए थे, और उन्हों एक प्रतिमा की बंदना करते हुए दिखाए जा जो है, जब यह उदय हुआ तो उसमें आप लोग देखेंगे कि जो ज्यान उदय की जो मसाल है, मसाल लिये हुए महिला दिखाते हैं या मसाल लिये हुए तो यह एक राष्ट वलत के उदय कारण भी है, जिसमें हम देखेंगे उसमें एक हाथ में और दूसरे में मनुस की अधिकारों की कोशना करता है और प्रतीमा के सामने जमीन पर निरंकुष संस्थानों के ध्वस्त अफसेश भी विखरे हुए दिखाए जाती है, इसमें दुनिया के लोग अलग अलग राष्टों के सम्मूं में बटे हुए होते हैं, जिनकी पहचान हुए कपड़ों हमें कहां आग, जुलूज और नेत्रित्व कर रहे हैं यह सारी चीजे भी उसमें दिखाए जाती है, जिससे यह समझ में आता है कि राष्ट राज जब बन चुके होते हैं तो फ्रांस में जुक्रांति करारीन तरंगे से पहचान किया जा सकता है, अभी अभी हमने यह यहां पर उस समय सर्यों के चबी निर्मित की गई है, जर्मन के लोग हैं, उसमें सहीक राष्ट का हिस्सा नहीं बने हुए हैं और अनेक जर्मन भासी रियाशती भी प्रजातांतिक सम्मिदान के अंतरगातिक राष्ट राजु गठित करने की चाह उन्होंने रखी थी, ज उपर स्वर्ग में ईसा मसी, शंत और फरिस्ते इस द्रिशे पर अपने नजरें जमाई जाएं, इसे चित्र कारिये बताना चाहते हैं कि दुनिया में जो है राष्टों के विज़ भाय जारे का एक प्रतीक के रूप में बताया गया है, जो कि यह सारी लोग क्या कर रहे है इस संत इसा मसी बगर ये जशे को अपनी नजरों में जमाई जाएं, पिर इस अध्याय में ऐसे कई विज़ भी उठाया जाएंगे जिनकी कालपनी कमी वेक्ती सर्यों के चित्र में किया है, और साथ ही साथ यूरोप और राजनीतिक मानसिक जगत में भारी परिवर्तन ला द्रृजनी जिसमें कि परिवासित्थेंगे वद्री प्रहू सत्ताय केंधी सकती थी्प जिसके मांधय सेह शाउ्षन कर सकते थी। जिसमें साजा इत्यास मिरासत की भावना भी ती साजेपन की भावना भी अनंतिकाल तक नहीं थी और लोगों की सरगर्मियों में निर्मित हुई थी और इस अध्यायम में विवित प्रक्रियाओं कर प्रकाश डालेगा जिसके तहत 19-20 सधी के यूरूप में राश्टराज अ करांटि के साथ हुए थी अमनों भी आंगे और देखेगी कि फ्रांसी चिक्रांति कब हुआ था जो पूरे संपूर्ण भूह भाग पर यह रगकुस राजा आधिपत्य था जिसमें फ्रांसी सी क्रांटि सी राजवितिक तब लोगों द्वारा गठन राष्ट गठन होगा और वोई भी कब होगा इसमें नियती तै करेगा मतलब उस समय परिसितिया कैसी उत्पन होगी वे नियती ही तै करेगी और प्रारम से ही फ्रांचीशी क्रांती कारियों ने ऐसे अनेक कदम उठाए जिसमें फ्रांचीशी ल जिसमें लिखी जाती थी और राष्ट की साजा भासा बन गए थी क्रांटी कल्या क्यों čो फ्रांचीशी लाष्ट का जिता के पार मदद होगा फ्रांस की घटनाव की ख़वर यूरोप के विभिन सहरों में पहुंचा और सांतिंशा desserts करने में लगे थी अपनी अपनी भावनाओं को अभी व्यक्त कर सकते देश को विकास करना है वे सारी गति विद्यों अभियानों में प्रिंच सेनाव के लिए रास्ता तैयार किया गया था फिर 1970 के दसक में हालेंड, बेल्जियम, स्विजर्लेंड और इटली के बड़े इलाकों में घुसी जिसमें क्रांतिकारी युद्धों के सुरू होने के साथ ही फ्रांसीसी सेनाय राज्टवात के विचार को विदेशों में ले जाने लगी और नेपोलियन की नियंतरन में जो विस समाप्त कर दिया गया था इस सहीता में जो था फ्रांसीसी नियंतरन के अधीन छेटा नियंतरन में में भी लाभू किया गया था जिसमें डच गरतंत्र स्विजर लेंड इटली और जर्मनी की जो नेपोलियन वाल फ्रांस प्रसाशनिक विभाजमों में साहं को सरल बनाए गया था सामंति ववस्ता को समाप्त कर दिया गया था फिर यहां पर भू दासत्व जागरदारी सु अर्वाजमों की नए उडियोग पते नहीं नहीं मिली आजादी चकी और साथी साथ वद्योग पते व खासनित समान बनाए रखने लगव उत्पादन को समझने में उनको एक समान कानून मानगभार नाप एक राष्टिये मुद्रा एक जलक दूसरे वश्तियों की पूजी आम आगमन में सहूलीत भी होगी, इसलिए उन्हों ने एक समान अधिकार एक अरहना अधिकार और एक समान कानून इसे वेवस्तां उन्हों में इस इस्थानी विल्टों हासन के प्रतिय प्रतिक्र शुरॉबत फ़िए प्राम शांज में उससे कि म tofu, सब्सक्राइब उल्टों के मिया एवी प्रिक्राइब। क्योंकि यहां पर जब देश अजाद हुआ था उसे कैसे चलाना है कैसे करना है कैसे नियम बनाने यह सारे चीजों के लिए वे स्वतंत्र हो गया थे वहां पर सामंती व्रश्ता बिल्कुरी समापत हो गई थे जब यह साफ होने लगा था कि नहीं प्रसाशनिक प्रवस्ता हैं नहीं राजनेटी स्वतंत्रता और कि अनुरूप नहीं थी तो बढ़े हुए कर सेंसेर्शीट और बाकी उरोप में जितने के लिए फ्रेंट सेना के जवरन भरती भू रहे नुक्सान प्रसाशनिक परिवर् कि मिले फायदों कहीं न कहीं जादा नजर आने लगी थी